Hey guys, welcome to my show, देखते हैं आज मा आपस कौन सी लेटेस्ट न्यूस है, हमारे पास है Xiaomi Foldable Phone की एक वीडियो अपेर हुई है, जो के बहुत ही एक suspense था foldable device से related, इस पे बात करेंगे and हम आपस है LG upcoming smartphones related, MWC 2019 24th of February को ये एक नया model launch करेगा LG, जिसमें tagline दी गई है goodbye touch, तो बताएगे गया है कि our gesture के साथ ये phone launch होगा, इस पे बात करेंगे, we have another news कि अगर आप jazz user हैं तो आप packages जानने के लिए आपको different quotes style करने की ज़रत नहीं है, बलकि जाए जाज वोल्स आपर, stay tuned, जिए और सबसे पहले तो हम बात करेंगे Xiaomi foldable phone, और आपको हम different news देख रहे हैं, दे रहे हैं बहुत ही दिनों से के Samsung, Huawei and LG भी working कर रहे हैं foldable devices पे, and इसके साथ, जो है वो अब Xiaomi की तरफ से हमने foldable device इसका एक video पेर हुआ है, जिसमें हम देख रहे हैं, जिसमें Lin Bin, जो के company के president है, उनके हाथ में वो device उपर हो use कर रहे हैं, और फोल्ड हो रही है वाकायता, ये वीडियो आप ही देख रही है, साथ-साथ में आप से share करती हू और हो सकता है कि ये foldable device जो है, वो काफी cheap device हो, लेकिन अभी तक हमें कुछ भी नहीं पता, ये video देख के भी हम ये अंताजा नहीं लगा सकते कि ये intentionally जो है वो video लगाई गई है या नहीं, बट वीडियो में आप साफ देख सकते हैं, जो release की गई है कि वो किस तरह की foldable device है, device के looks बिलकुल वैसी हैं, जैसे कि हम लोग इससे पहले leaks and rumors आप से share करते रहे हैं, लेकिन जैसे कि इस video में नजर आ रहा है कि इसके बिलकुल टॉप पे पावर बटन है, इसके साथ ये दोनों तरफ से fold हो रही है, आप उसको as a smartphone भी यूज कर सकते हैं, as a mini tab भी यूज कर सक होगी, like अगर मैं Samsung की foldable device के बारे में बात करूँ तो उसका काफी high price expect की जा रहे हैं, लेकिन इस Xiaomi के foldable device है, इसके बारे में अभी तक हमने यह सुना है, कि इसकी प्राइस है, वो काफी cheap होगी, तो मुझे जैसे ही को information पता चलीगी तो मैं आप से share करूगी, next news है, हमारे पा research के साथ इस phone को launch किया जाएगा, अभी तके smartphone के लिए एक छोटा से यही hint दिया गया है, जैसे कि आप इस video में भी देख सकते हैं, तो अभी इंतजार करते हैं, कि M2LC 2019 में हम लोग इस तरह की कौन सी latest innovations देखेंगे, और smartphone से related के foldable devices कौन कौन से companies की तरफ से launch किया जाएगे, stay जैसे के लिए एक आप जो के jazz world's app है, और अगर आप different packages use करते हैं, different codes की तरह जाते हैं, तो अब आप इसी एक ही, यानि के single tap के जरिए, आप तमाम packages के information ले सकते हैं, billing information से रेके recharge data के तमाम जितनी भी details हैं, वो आप इस एक app में हासल कर सकेंगे, with jazz world's app, users can do the following things, number one है, आप अ आप जितनी भी आपके remaining MB रहते हैं, या आपके minutes कितने हैं, या आपके minutes कितने हैं, या SMS कितने हैं, वो भी इस एक जरी आप देख सकते हैं, expiry date क्या है, अगर आपने कोई package यो है वो, यूज कर रहे हैं, उसकी expiry date क्या है, या आपका जो card है, उसकी बारे में, और इसके discounted bundles भी आप इसमें हासिल कर सकते हैं, view and download your usage history कि कितने अपना data यूज किया है, अगर या आप आपको चाहिए, तो आप जाए प्ले स्टोर पे, महाँ पे आप इसको install कर सकते हैं, विल्वियोर्स, keep sharing our videos, अगर आप्रेशेट की जपने feedback दीचे, कल दबार होने किस topic ले कर द